तो जैसा कि आप सभी को पता है छंद विवेचना और इसका भाग नंबर अगला जो मैं लेकर आपके सामने आ चुका हूँ। और अपने जो मुख्य शब्दावलियां जो चल रही थी उस शब्दावलियों में आज जो हमारी शब्दावली है सर वो है गण। लास्ट क्लास में हमने पूरी मात्राओं की जो विवेचना है वो हमने अच्छी तरीके से कर ली थी और मात्राएं जो है वो आपकी आ, कैसे लगानी है, कौन सी लघु है, कौन सी गुरु है। और उसके बाद में जब आपका ह्रस्व के बाद में जब आधा वर्ण आता है, स्वर आपका रहित आता है तो उनको क्या करना है, अनुस्वार आती है तो क्या करना है, अनुनासिक आती है तो क्या करना है, ये तमाम बातें मैं आपको लास्ट लेक्चर में बता चुका हूँ। अब हम यहाँ पे जानते हैं सर कि जो गण विधान होता है उस गण विधान का क्या महत्व रहता है। तो आप सब लोग अच्छी तरीके से जानते होंगे, जब हम वर्णिक या वृत्त छंद की बात करते हैं, दोबारा से सुनना कि जब हम वृंद आपका वर्णिक या वृत्त छंद की बात करते हैं तो वहां पर गणों की प्रधानता होती है और गणों के आधार पर वर्णों की काउंटिंग करी जाती है और गण बनाए जाते हैं। सर गण से मतलब हमारा क्या है तो जानिएगा अच्छी तरीके से। तो सबसे पहले तो हम ये जानते हैं भैया कि गण का शाब्दिक अर्थ क्या होता है। गण का शाब्दिक अर्थ जो है वो आपका क्या होता है। गण का जो शाब्दिक अर्थ है प्यारे साथियों, आप सबको ध्यान में रखना, गण का जो शाब्दिक अर्थ है वो आपका होता है सर दल या समूह। गण का मतलब होता है सर दल या फिर समूह। इसका मतलब ये हुआ, गण का मतलब क्या होगा सर, समूह होगा। और यहां पर छंदों में गण का अर्थ क्या है, तो छंदों में जब हम गण की बात यहां पर करते हैं तो आप सबको ध्यान में रख लेना कि तीन अक्षरों का समूह गण कहलाता है। तीन वर्णों का समूह आपका क्या कहलाता है, गण कहलाता है। तो यहां पर हम बात करेंगे कि तीन, तीन अक्षरों का क्रमिक समूह, तीन अक्षरों का क्रमिक समूह गण कहलाता है। अब जिनको बिल्कुल भी पता नहीं है उनके बात समझ में कुछ भी नहीं आई होगी कि सर ये गण होता क्या है, सर कौन से तीन जो क्रमिक आपके जो वर्ण होते हैं वो होते हैं। तो मैं आप सबको आराम से समझाने वाला हूं कि कौन से आपके क्रमिक अक्षर होते हैं। अक्षर यहाँ पर मैंने क्यों लिखा है, क्योंकि कुछ ऐसे यहाँ पे वर्ण होंगे जिनकी मात्राएं साथ में लगी होगी तो वो अक्षर कहलाया जाता है, हम जानते हैं अच्छे तरीके से। तो मैंने कहा तीन अक्षरों का क्रमिक समूह गण कहलाता है और गणों का प्रयोग, गणों का प्रयोग, गणों का प्रयोग वर्णिक छंदों में किया जाता है। वर्णिक या वृत्त छंदों में किया जाता है, वृत्त छंदों में किया जाता है, वृत्त छंदों में किया जाता है। अब जैसा कि आप सबको पता होगा, मैंने यहाँ पर कहा कि जब हमने मात्राओं का विधान हमने जाना था, मात्राएं जो है वो हम कौन से छंद में पढ़ते हैं प्यारे साथियों, मात्राओं का जो प्रयोग है वो मात्रिक छंदों में किया जाता है। तो उसी प्रकार से गणों का जो प्रयोग है वो आपका कौन से में, यानी कि वर्णों की जब गिनती करी जाती है यहाँ पर, तो वर्णों की गिनती कौन से छंदों में करी जाती है सर, वर्णिक छंद में की जाती है। और गण जो है वो बनते हैं वो आपके कितने, 3 अक्षरों का गण बनता है। जैसे कि मान लो आपके सामने मैंने एक नाम लिखा कि अभी जैसे कि मान लो अभी मैंने आपके सामने ये कहा, मान लो कोई भी मैं आपके लिए उदाहरण लिख देता हूं एक, जैसे कि मान लो मैंने आपके, आपके बीच में ये बोल दिया कि नील परिधान, नील परिधान बीच सुकुमार, नील परिधान बीच सुकुमार, सुकुमार। अब आपके सामने यहां पर मान लो इतनी सी पंक्ति मैंने आपके सामने आधा आपका चरण मैंने लिख दिया है, एक चरण। और यहां पर आप देखो आपके सामने मात्राएं तो गिननी गिननी है, लेकिन यहां पर देखो इसकी मात्रा आपकी क्या है साथियों, गुरु, इसके सॉरी इसके गुरु है और इसके लघु, और इसके आपकी गुरु, ठीक है, इसके लघु, इसके भी लघु, इसके भी गुरु, और इसके आपके गुरु और इसके आपके लघु। फिर आपकी क्या होगी सर, गुरु, ठीक है, गुरु के मा-, मा-, मान लो वक्र रेखा लगानी है, ये आपकी लघु होगी, ये आपकी लघु, ये आपकी लघु और ये आपकी गुरु और ये आपकी लघु लास्ट में। अब देखो मैंने कहा 3 अक्षरों का क्रमिक समूह, 3 अक्षर लगातार कौन से हैं, पहला दूसरा तीसरा, पहला दूसरा तीसरा, ये एक गण बन गया, पहला दूसरा तीसरा एक गण बन गया, पहला दूसरा तीसरा एक गण बन गया, पहला दूसरा तीसरा एक गण बन गया। यानी कि आपके सामने ये जो आपका बना सर बड़ी मात्रा छोटी मात्रा, ठीक है, फिर आपके सामने आई सर छोटी मात्रा, इसको हम क्या बोलेंगे सर, एक गण बोलेंगे। ये क्या है साथियों, एक गण है। अब गणों के नाम होंगे आगे चलकर, वो नाम हम अभी डिसाइड करने वाले हैं कि कौन से की मात्रा ऐसी हो तो ये कौन सा होगा, ठीक है। यहां पर आपके सामने एक गण ये दिखाई दे रहा है जिसमें क्या है, तीनों ही छोटी है, मगण, ये आपका मगण आता है, ये आपका एक गण हो गया मतलब, ठीक है, आपका क्या होगा, एक गण आपका ये हो गया। इसी तरीके से मान लो पहला आपका बड़ा दोनों छोटे, एक गण आपका ये हो गया।
ठीक है। और उसके बाद में आपके सामने, ठीक है, एक छोटा बड़ा छोटा, यानी एक गण आपका ये हो गया। यानी कि कुल मिलाकर मैंने आपको गण बनाना सिखाया। ये यहाँ पर गणों का क्रम क्या बना वो बाद की बात है। अभी तो मैंने आपको ये काम सिखाया है कि सर गण जो है वो कैसे बनाए जाते हैं, कैसे गिने जाते हैं। तो आपको मैंने यहाँ पर बताया, यहाँ पर देखो ये दो है, ये गण नहीं है, यहाँ पर तीन है, ये गण है। यहां पर यहां से लेकर यहां तक ये तीन एक गण है, यहां से लेकर यहां तक तीन एक गण है। कहने का मतलब आप जब वर्णिक छंद पहचानोगे तो आपको वहां पर मात्राओं का तो ध्यान होना ही होना चाहिए। मात्राएं ऊपर जब आप लगा लोगे तो मात्राओं के लगाने के बाद में आप क्रमिक रूप से तीन तीन के जोड़े जो बनाते हो उन्हीं जोड़ों को गण कहा जाता है। ये रहा सर, बस इन गणों के क्या है नाम है। अब गणों के क्या क्या नाम होते हैं उन नामों के लिए भी आप एक प्रचलित सूत्र पढ़ा करते हैं, बचपन से पढ़ा करते हैं, मेरे द्वारा भी पढ़ा होगा या नहीं पढ़ा होगा तो आज से पढ़ लेना। और वो गण कौन से होते हैं, तो मूल रूप से जो गणों की संख्या होती है वो आठ होती है। गणों की संख्या होती है वो कितनी होती है सर, आठ होती है। तो आपको अगले पेज पर मैं लेके चलता हूं और गणों की संख्या के बारे में आपको बताता हूं, ठीक है। और ये आठ कौन कौन से हैं उनके बारे में हम पूरी तरीके से चर्चा करेंगे। समझना है आपको ध्यान से, ठीक है, काटना नहीं है भाई इसको। हाँ, शायद मेरे इस उदाहरण से समझ गए होंगे, बाकी चलकर मैं आपके लिए गण बनाने वाला हूं, ठीक है। और कौन कौन से छंदों में गण बनाने, वर्णिक छंदों में बनाने, आपके सिलेबस में जो छंद लगते हैं उनके बारे में हम बात करेंगे। अब आ जाओ आपके सामने, ठीक है, खाली पेज पर हम गणों को समझते हैं और आप सबको ध्यान में रखना, यहां से आप सभी को ध्यान में रखना, गणों की, गणों की आठ संख्या होती है, गणों की आठ संख्या होती है, गणों की आठ संख्या होती है, ठीक है। और उसके साथ में दो लघु गुरु होते हैं, ठीक है। गणों की आठ संख्या होती है और, और दो लघु गुरु होते हैं, लघु गुरु होते हैं। अब सर इनको कैसे हम पहचानेंगे, बहुत ही आराम से आपको समझना है। इसका एक सूत्र है और वो आपका फेमस सूत्र है। उस सूत्र को आप अच्छी तरीके से समझना। मैं इस सूत्र को यहाँ सेंटर में लिख रहा हूं, ऊपर नीचे भी मुझे करना पड़ सकता है, स्पेस मुझे ज्यादा चाहिए। आपने सुना होगा ये जो गण की पहचान का सूत्र है, गणों की पहचान का सूत्र, इसको ध्यान से याद कर लेना, ट्रिक नहीं है, ये सूत्र है। सूत्र क्या है सर आपके लिए? सूत्र ये है, ये मा ता राज भा न स ल ग। यह माता राज भान सलगा, यह माता राज भान सलगा। ये क्या है साथियों, गणों को पहचानने का एक सूत्र है, ठीक है, और गणों को याद करने का भी एक सूत्र है, ठीक है। यह माता राज भान सलगा, ठीक है। अब यह माता राज भान सलगा को शायद आपने पढ़ा होगा। सबसे पहले तो हम क्या करते हैं सर, इनके ऊपर मात्राएं लगाते हैं। सर मात्राओं को हम इस प्रकार से लगाएंगे, इसमें क्या भैया आपका लगेगा, इस पे लगेगा सर गुरु, सॉरी लघु, फिर लगेगा गुरु, फिर लगेगा आपका गुरु, फिर लगेगा आपका कौन सा, फिर लगेगा आपका गुरु, फिर लघु, फिर आपका गुरु लगेगा, फिर लघु, फिर आपका लघु है, फिर लघु है और फिर आपका गुरु है। सबसे पहले तो आपको ये लगाना है। सबसे पहले तो आप बोलोगे यह माता राज भान सलगा, फिर लघु गुरु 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 लघु गुरु लघु गुरु, आपका लघु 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 गुरु। लेकिन अब आपके सामने एक बात और याद रखनी है। अब इस यह का मतलब है साथियों यगण। अब इन सब के पीछे गण गण जोड़ दो, यगण मगण तगण रगण जगण भगण नगण सगण लगण और आपका सगण तक होगा। ये लघु है और ये गुरु है, इनके नामकरण कर देता हूं मैं यहीं पे। देखो ये क्या है सर आपका, ये है आपका यगण, पहला हो गया आपका यगण। पहला गण कौन सा होता है सर, यगण। दूसरा गण जो है वो आपका कौन सा है सर, मगण, ठीक है, मगण। मात्रा बड़ी क्योंकि इसके पीछे का भी लॉजिक आपको समझाऊंगा, ठीक है। यहां पर आपको देखना है सर, तीसरा जो है वो आपका है सर तगण। क्या होता है सर, तगण, ठीक है। ये क्या है, यगण मगण भगण तगण जग, रगण जब आपके आएंगे, ये जब आप छंद की पहचान करोगे वर्णिक छंद में, ये उनके लक्षण होंगे। सर जब गण जो है उनमें मात्राओं का क्या समूह बनेगा, इसमें मात्राओं का क्या समूह बनेगा, इसमें मात्राओं का क्या समूह बनेगा, मैं आपको बताने वाला हूं, ठीक है। र से आपका 4 नंबर पर क्या बनेगा, रगण बनेगा, रगण, ठीक है। और यहां से आपका क्या बनेगा, जगण, जगण बनेगा 5 नंबर पर, ठीक है। ये आपका रगण, ये आपका जगण, और फिर 6 नंबर पर आता है आपका भगण, ठीक है। छठा गण जो है भगण है। सातवें गण की बात करेंगे तो नगण है, नगण, ठीक है। और आठवें की अगर बात करेंगे तो आपका कौन सा आएगा सर, सगण आएगा। ये हो गए सर आपके 8 गण। लेकिन लास्ट में जो आपके सामने लघु गुरु दिख रहा है ये क्या है, तो आपको पता है लघु गुरु मैंने अभी आपको लिखवाया था। 8 नंबर जो है आपका ये है लघु, ये जो है 9 नंबर पर आपका लघु है। गण तो 8 ही होते हैं, ये आपका 8 नंबर पर लघु है और 9 10 नंबर पर आपका गुरु है। अब एक बात आपको याद रखनी है, ये आपके कितने हो गए सर, 8 तो गण हो गए और 9वां लघु 10वां गुरु हो गया आपका।
इनको ये जो यह माता राज भान सलगा जो है उनको दशाक्षर भी कहा जाता है। इनको गणों की शब्दावली में क्या कहा जाता है, इनको दशाक्षर भी कहा जाता है, ध्यान में रखना, ठीक है, ध्यान में रखना। इनको क्या कहा जाता है, इनको जो नीचे दिए गए हैं अधोलिखित को, ऐसे लिख देता हूं मैं, अधोलिखित को, अधोलिखित को, अधोलिखित को क्या कहा जाता है, दशाक्षर भी कहा जाता है, दशाक्षर भी कहा जाता है। सॉरी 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 सॉरी, ठीक है, इनको दशाक्षर भी कहा जाता है क्योंकि ये 10 अक्षर है ना, और ये सूत्र जो है उससे आप क्या करते हो सर, छंद की पहचान करते हो। अब सुनो ध्यान से, अब मान लेते हैं सर यगण जो है उनका समूह क्या बनेगा, तो आपको एक बात याद रखनी है। अब आप जैसे ही देखो, पहला देखोगे यगण कैसे बनेगा, यगण की मात्रा क्या होती है, यगण के लिए आपको यह मातारा याद रखना है। यगण का मात्राओं का क्रम होता है यह मातारा, मतलब यगण में मात्राओं का जो क्रम होता है वो ये होता है, पहला क्रम। फिर उसके बाद में अगर हम दूसरे की बात करेंगे तो फिर दूसरा जो मगण है, यानी यहां से लेकर जब यहां तक की हम बात करेंगे, कलर का प्रयोग कर रहा हूं मैं डिफरेंट, तो वो मगण जो है वो उसका क्रम क्या होगा आपका, मातारा, यानी कि मैं इसको बना देता हूं इस तरीके से, थोड़ा सा बड़ा करके, ये हो गया सर मातारा। मतलब यगण का क्या बनेगा, मगण का मातारा, मतलब दोनों तीनों मात्राएं बड़ी आएगी, तो तीनों मात्राएं एक साथ बड़ी हो तो इसका मतलब क्या हुआ कि वो क्या है सर, मगण मातारा है। तीसरा देखो, तीसरे की बात करते हैं वापस, यहां पर आता है साथियों तीसरे से तगण। तगण की अगर बात, सॉरी तगण की अगर बात करेंगे तो यहां से शुरू हो जाएगा आपका तगण और यहां तक चलेगा। अब तगण का ताराज होता है, तगण का क्या होता है भैया, ताराज होता है, और जिसकी मात्रा दो बड़ी एक छोटी। लास्ट पेज पर करिए, करिए क्या, दो बड़ी एक छोटी, दो बड़ी एक छोटी, नहीं नहीं अभी तक नहीं है, ठीक है अभी देखते हैं तीनों जो छोटी है वो क्या होती है सर। ये आपका हो गया कौन सा, तीसरा। अब हम अलग पेज अलग पेन ले लेते हैं, अब ये वाला पेन सर। उसके बाद में हमने ये देख लिया, देखो यहां से हम इसकी शुरुआत कर रहे हैं, इसकी शुरुआत यहां से हो रही है, इसकी शुरुआत यहां से हो रही है, अब इसकी शुरुआत यहां से होगी, ठीक है। अब यहां से राजभा, राजभा, अगला जो रगण है उसका नाम होता है भैया राजभा, और उसकी मात्रा क्या होती है, ये रही, इसकी मात्रा होती है साथियों ये वाली, इसकी मात्रा होती है पहली गुरु, दूसरी छोटी यानी लघु गुरु, गुरु लघु गुरु। अब आ जाओ किसकी, रगण की। अब उसके बाद में आगे चलते हैं सर, वापस से कलर चेंज करते हैं थोड़ा सा, ये लो ब्लैक पे आ जाते हैं। अब यहाँ पर र से शुरू कर लिया, अब आपका आता है सर भय, भय से भय जय भान, आपका आता है सर जय भान, जय भान, जय भान, यहां पर आ जाएगा आपका जय भान, यानी कि जबान का क्या होता है क्रम है, तो जबान का क्रम आपका ये होता है एक छोटा बड़ा छोटा। ये देखो हमने पिछले पेज पर किया था ना, छोटा बड़ा छोटा, इसका मतलब ये जबान है, जबान का मतलब ये जगन है, तो ये कौन सा गण हो गया आपका, जगन हो गया। ऐसे पहचानेंगे अपने। अभी मैं बात करूंगा आपके सामने, बस ये सूत्र जब आप याद कर लोगे तो और आपको इनका क्रम याद करने की जरूरत नहीं है। जब भी पेपर में जाओ ये यह माता राज भानसल का लिखे, ये मात्रा बना देना, याद हो जाएगा, पक्का कह रहा हूं। अभी तो मैं बता रहा हूं तब थोड़ा सा अटपटा लग रहा है। अब आ जाओ अगला अलग पेन लेते हैं फिर से आपके बीच में। यहां पर देखो अगला पेन आपका आता है साथियों, ये वाला, ये वाला आएगा। देखो यहां पर आ गया सर जैसे शुरू, अब आ गया सर भानस, भानस, और भानस में क्या बनेगा, ठीक है, भानस का होता है भैया पहला बड़ा, दूसरा छोटा, तीसरा छोटा। भानस में क्या होता है, तो ये होता है। तो पिछले पेज पर था ना पहला बड़ा दूसरा छोटा, तो ये क्या हो गया भागण, ये होता है सर भगण, ठीक है, ये क्या हो गया सर भगण हो गया। ध्यान में ऐसे पहचान होती है, और किस इनकी पहचान अलग से थोड़ी होती है। आ जाओ, ये इनका भगण हो गया। अब आ जाओ अगले अगले की बात करते हैं आपके सामने। तो सर भानस के बाद में आपका नसल, नसल और नसल की नसलगा। अब नस्ल की अगर बात, नगण की अगर भी बात करते हैं तो आपको ध्यान में रखना प्यारे साथियों, नगण में भी आपका क्या होता है, तो तीनों मात्राएं छोटी होती है, तीनों मात्राएं छोटी होती है। तो आ जाओ भैया, नगण में तीनों मात्राएं छोटी होती है, ये लो। नगण में क्या होती है भाई साहब, तीनों मात्राएं छोटी होती है, यानी कि तीनों छोटे, अभी पिछले पेज पर पढ़े थे तीनों छोटे, ये रहा, ये क्या भैया नगण है, ठीक है। नगण का मतलब नस्ल, नस्ल, भानस, इसका आ जाएगा सर भानस। ऐसे अभी मैं सिखा दूंगा आपको, अभी इनका एक पूरा पेज पर अलग से और बनाएंगे हम, अभी तो मैं आपको सिखा रहा हूं। अगला जो अब लास्ट में देखते हैं, लास्ट में वापस से चलते हैं और लास्ट में देखो भैया रेड पेन वापस ले लेते हैं। अब आ गया साथियों आठवां गण मतलब सलगा। आठवां क्या होगा सर आपका सलगा, सलमा नहीं है सलगा है, ध्यान में रखना। और आपका क्या बनेगा यहाँ पे लास्ट में ये बनेगा दो बड़ा एक छोटा, दो बड़ा एक छोटा, ठीक है। इसका मतलब क्या हुआ, सगण का ही आपका लास्ट में ये सर गणों का क्रम बनता है। अब आपको अटपटा लग रहा हुआ, लेकिन मैंने हर चीज को अलग अलग पेन से लिखा है। ये तो मैंने आपको पूरा का पूरा मामला सिखाया है, ऐसे आपको करना है, ठीक है। अब थोड़ा सा इनके गणों का क्रम यहीं पर बना देता हूं, फिर अगले पेज पर अलग से आपको बनवाता हूं। देखो इसका यगण का क्या बनेगा बोलो, मनी मन में बोलो सर। यगण से आपको यह मातारा याद रखना है, यह मातारा, यह मातारा, ये देखो ब्लैक में यहां तक है ना आपका एक नंबर, ठीक है। उसके बाद में सर मगन से, मगन से मातारा तीनों बड़े, मातारा सर मातारा, ये देखो आपके इसमें दिखाई दे रहा है आपके ग्रीन में, मातारा ग्रीन में दिखाई दे रहे हैं, ठीक है, दिखाई दे रहे हैं ना। तो मतलब इसकी तीनों मात्राएं बड़ी आती है, तीनों मात्राएं थोड़ी ढंग से लिखते हैं, इनके तीनों मात्राएं बड़ी आती है, ठीक है। तगण से, तगण से आपका ताराज, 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 मतलब ताराज, ऐसे याद कर लो ताराज, ठीक है, जो हमने रेड कलर से लिखा है। उसके बाद में आ जाओ रगण से आपका ताराज से राज भा, राज भा, ये हमने पर्पल से लिखा राज भा, ये देखो राज भा, या ऐसा बन गया, ये क्या बन गया राज भा, ऐसा बन गया। उसके बाद में आता है सर जगन से, जगन से जबान याद रखना, जय भा न I S I, जभान याद रखना सर, जय भान, ठीक है। फिर भगन से आपका भानस याद रखना, भानस, भानस, ये रहा भानस। और उसके बाद में आपका नगन से तीनों छोटा, नगन से न स ल, न स ल, तीनों छोटे। और सगन से सलगा, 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 ठीक है। अब एक जैसे कोई नहीं है, सब अलग अलग है, सब अलग अलग है, सबकी पहचान अलग अलग है। ये सूत्र बन गया आपका। और लास्ट में आपका क्या होता है सर, ये तो आपका लघु हो गया और ये आपका गुरु हो गया, ये आप जानते हो अच्छी तरीके से, ठीक है। इस तरीके से गणों को पहचाना जाता है। गणों की पहचान के लिए आपको क्या याद करना है, यह माता राज भान सलगा, यह माता राज भान सलगा, यह माता राज भान सलगा। अरे ये एक लाइन याद कर लेना, फिर बाद में बैठे बैठे मात्रा लगाना, देख देख के तीन तीन पलटते जाओ। मैंने कहा तीन गुणों का, पहला ये उठाओ तीन देखो, दूसरा ये उठाओ तीन देखो, तीसरा ये उठाओ तीन देखो, चौथा ये उठाओ तीन देखो। अब आ जाओ अगले पेज पर, इन सबको एक अलग अलग तरीके से इसकी एक सारणी, एक टेबल बना देता हूं मैं, ताकि आप इनको कभी भूलो मत। आ जाओ भाई, भूलना तो है ही नहीं, है ना, कि चांद तारों को महफूज रख लेना। देखो अभी इनको वापस से मैं, ठीक है, एक क्रम में फिर से लिख रहा हूं, वापस से मैं इनकी एक टेबल बनाऊंगा, ध्यान से समझ लेना। अभी बिना पेन आपको अभी पेन उठाना, ये तो बहुत आसान है, जब आपके एक बार माइंड में घुस गया तो पेपर में जाते लास्ट पेज पर यह माता राज भान सलगा लिख दो और ऊपर मात्रा लगा के छोड़ दो, क्योंकि पक, पक्का आपका एक आने वाला है वर्णिक छंद, एक आपका वर्णिक छंद आने वाला है। अब जब वर्णिक छंद आने वाला है, ठीक है, तो आप सबको अच्छी तरीके से ध्यान में रखना, ठीक है। वर्णिक छंद छंद जब आपका आएगा, हाँ, अब हम आगे बढ़ते हैं और आगे चलते हुए आप सभी को ध्यान में रखना है कि सर यहां से देखिएगा आपका ये मा ता रात, ये माता राज भा न, ये माता राज भा न से, इन, इनको भी थोड़ा अलग अलग लिखते हैं, थोड़ा दूरी पर लिखते हैं, ठीक है। राज भान, ठीक है, सलगा, ठीक है, राज भान सलगा। अब यहां पर आप सभी को ध्यान में रखना, ये मैंने लगा दिया सर। अब आपको वापस से क्या करना है, इनके ऊपर मात्राएं लगा दो, यानी कि उनके जो है सर इसकी मात्रा आपको पता है की मात्रा है तो आप इसके ऊपर खड़ी पाई, इसके ऊपर आपका अवग्रह, मात्रा आ है तो आपका अवग्रह, अवग्रह लगेगा सर, मात्रा खड़ी पाई लगेगी, फिर अवग्रह लगेगा, खड़ी पाई लगेगी, खड़ी पाई लगेगी, खड़ी पाई लगेगी, अवग्रह बनेगा। अब सर इनको हम पहचानते हैं एक गणों को, इनका जो गणों का क्रम है वो हम बनाते हैं। क्या करते हैं सर, इनका गणों का जो क्रम है वो हम बना देते हैं ऐसे करके, ठीक है। अब थोड़ा सा ऊपर चलते हैं अपने, और इन आठों के गण जो है उनको हम बनाते हैं, ठीक है सर। आठों गण लिखते हैं। लो जी, हम यहां पर लिखेंगे साथियों आप सबके लिए पहला गण, ठीक है, और अब देखते हैं इसकी कॉपी होती है क्या। हाँ, इसकी कॉपी कर लेते हैं भाई साहब, कर लो कॉपी। है कॉपी नहीं हुई क्या? हाँ हाँ, ये रही कॉपी, कॉपी भी नहीं। अब देखो सबसे पहला क्रम आपके लिए, सबसे पहला क्रम आता है साथियों एक नंबर पर आपका, एक नंबर पर आता है सर ये गण, क्योंकि जो नाम है उसके साथ में आपका गण जोड़ना है। दो नंबर पर आता है आपका कौन सा सर? मैं गण। तीन नंबर पर आपका कौन सा आता है साथियों? यह माता, त से तगण, मैं ऊपर तो देखूंगा नहीं याद, ठीक है। चार नंबर पर आता है यह माता राज, र से रगण, र से आपका रगण, ऊपर करें, ठीक है, रगण आ गया। उसके बाद में आपका क्या आएगा सर? पांच नंबर पर जगन। कोशिश रहेगी इसी यहीं पर लिख ले सात आठों के आठ, ताकि आपकी जो टेबल बनेगी वो आपकी यहीं पर अच्छी तरीके से बन जाएगी, ठीक है। स्पेस थोड़ा कम कर देते हैं आठ के आठ आने के लिए। आप सबको ध्यान में रखना, पांच नंबर पर अगर बात करेंगे तो यह माता राज जैसे जगन, पांच नंबर पर आ गया जगन। राज भा, भय से आपका आ गया सर भगण, राज है भा न, सातवां आ गया साथियों नगण, और आठवां आ गया आपका सगण। ये आपको अच्छी तरीके से याद रखना है। अब आप सभी को यहां पर सर गण जो है वो आपके पता चल चुके हैं। अब गणों की जो मात्राएं हैं उन मात्राओं को जानने से पहले सर इनके नाम जान लेते हैं, ठीक है। गणों की मात्राओं को जानने से पहले इनके जान लेते हैं सर नाम। नाम का मतलब ये हुआ कि जो यगण था इसका नाम क्या सर? यह मातारा। हमने पहचान करी थी सर यह मातारा, यह माता, पहला जो है वो सर यह माता होता है। फिर दूसरा सर होता है मा, फिर ता, फिर रा। क्या होता है सर? माता रा, ठीक है, ध्यान में रखना। अब यहां पर आप सभी को ध्यान में रखना, यह माता, ता से आपका यह माता, ठीक है, ता से आपका देखो ताराभ, ताराज आता है, यह माता राज, ठीक है। राज भा, राज भा आ जाएगा, क्या आ जाएगा? राज भा। फिर आपका जय से शुरू होगा तो आपका पता है सर जय भान, जय भान, क्या आ जाएगा? जय भान। फिर आपका भगन से भा से भानस, भानस, ठीक है। उसके बाद भानस से आपका क्या आ जाएगा? न स ल, और लास्ट में आपका स से स ल ग, स ल ग। ये बन गया साथियों गणों का करण। यह माता राज भान सलगा, ठीक है, यह माता राज भान सलगा, गा तो उड़ा दो, ठीक है। फिर यह माता राज भान सलगा, इसका मतलब ये हुआ कि आपका ये सर गणों का क्रम हो गया, ये सर गणों का क्रम है और ये आपके गणों के नाम, ये आपके गणों के क्रम जो मैं इसके आधार पर बना रहा हूं, ठीक है। अब देखो, अब हम आगे बढ़ते हैं। अब यहां से देखो सर इनकी मात्राएं क्या है, इनकी मात्राओं की बात यहां पर करते हैं तो देख लो। अब इनकी मात्राओं के लिए हमें याद करना है कि सर यह के लिए आपको लगाना है ये और ये और ये, तीन तीन का ग्रुप देखो, एक दो तीन, एक दो तीन, ये रही। फिर आपके तीनों बड़ी है तो तीनों आगे सर बड़ी, आगे तीनों बड़ी, ठीक है। आपका क्या आ गया साथियों, ये तीनों बड़ी होगी। उसके बाद में सर तार आप है, दो बड़ी है सर, दो बड़ी और एक छोटी है। फिर आ गया सर राज भा, ठीक है, एक आपका हो गया सर राज है भा, राज है भा। फिर आपका एक छोटी बड़ी छोटी, ठीक है, फिर बड़ी छोटी छोटी, फिर यहीं देखो तीनों छोटी, यहां देखो सर बड़ी छोटी छोटी बड़ी। ये होगी सर आपकी क्या, आपके जो भान सलगा गणों की मात्राएं भी मैंने लगा दी है। ये सर गणों का क्रम आपका इस तरीके से रहेगा। अब मान लेते हैं ये आपका क्या रहेगा भाई साहब, गणों का क्रम रहेगा। अब सर इन गणों के क्रम के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, इनके जो नामकरण है इनके हिसाब से उनकी मात्राएं भी आपको लगानी पड़ेगी, ठीक है। जैसे मान लो एक छोटी दो बड़ी लगा दो, एक दो तीनों बड़ी लगा दो, ठीक है, यहां पर छोटी लगा दो बड़ी लगा दो। अब हम पहचानते हैं, मान लो मैंने रैंडमली कोई नाम लिख दिया, देखो हमें क्या लिखना है साथियों, कोई रैंडमली ऐसे नाम लिख देना है। जैसे कि मैं मैंने लिख दिया सर मेरा भारत महान, मेरा, यहां पर हमने लिख दिया सर मेरा भारत, मेरा भारत, मेरा भारत महान, मेरा भारत महान है, ये मैंने लिख दिया मान लो ऐसे ही। हमें क्या करना है सर, इनके ऊपर गण लगाने। आप देखो यहां पर आपको देखना है सर मैं एक ही मात्रा है तो आपका लगेगा गुरु, यहां भी लगेगा आपका गुरु, यहां भी लगेगा आपका गुरु, यहां पे लगेगा आपका लघु, फिर यहां लगेगा लघु, फिर लघु, फिर गुरु और फिर आपका गुरु। इसकी कोई मात्रा, इसकी कोई मात्रा नहीं होती। अब हम इनका बनाते हैं सर गण। अब इनका क्या बनाए सर गण, यानी कि तीन तीन को ले लो बस, ये तीन एक गण बन गया, फिर ये तीन है इनका एक गण बन गया, और लास्ट में गण नहीं बना मतलब दो लघु बच गए। लास्ट में क्या बच गए सर, दो लघु। भाई तीन आएंगे तभी गण बनेगा। अब देखो आपके सामने दो गण बने हैं ये, और एक गुरु आया है और फिर एक गुरु आया है, मतलब ये आपके सामने आ गया। अब यहां पर आपने ये देखा कि पहला जो है वो ये है सर, तीनों के तीनों मात्राएं गुरु है, तो तीनों मात्राएं गुरु किसमें, ये रही तीनों मात्राएं गुरु, तीनों मात्राएं किसमें गुरु, ये रही सर। अब जब तीनों मात्राएं गुरु है तो यहां पर आपका क्या नाम आ जाएगा भैया, मैं से ये मगन है, तो ये कौन सा हो गया गुरु जी, मगन हो गया।
ये काम कहां पर आएंगे? ये आगे चलकर जब आपका छंद आएगा ना कि बसंत तिलका में यगण तगण भगण होता है, तो वो आया या नहीं आया वो हम पहचान करेंगे, ठीक है। उसके बाद में देखो तीनों छोटे हैं, ती-, तीनों मात्राएं आपके वर्ण जो छोटे हैं, तो तीनों छोटे किसमें होते हैं? एक में ही आपका नगण, तो इसका मतलब ये क्या हुआ भैया? नगण हुआ। ये क्या हुआ? नगण। और फिर आपका ये आया तो इसका मतलब ये लास्ट में गुरु, और ये भी आपका क्या आया सर? गुरु। तो शायद इससे आसान कोई तरीका नहीं है आपको लघु गुरु समझाने का, यगण मगण तगण भगण जग समझाने का। तो आप सब लोग शायद इस बात को समझ गए होंगे कि यह माता राज भान सलगा से हम गणों की पहचान करते हैं और गणों को याद करते हैं। आप इनको बहुत ही अच्छे तरीके से कर लेना। ये सभी जो चीजें जो मैंने आपको बताई है सर, ये किसमें काम आएगी सर? ये जब आप वर्णिक छंद पढ़ोगे और वर्णिक छंद में आपको ये कहा, कहा जाएगा भैया वसंत जो आपका छंद होता है जिसमें आपके चौदह वर्ण होते हैं, उसमें चौदह वर्ण होते हैं और चौदह वर्ण में गणों का क्रम क्या रहेगा, इनमें से एक दो गण, जो गणों का क्रम है वो आपका उठा लेगा। ये मामला आपके समझ में शायद आपका अच्छी तरीके से आ चुका होगा कि हम गण जो है वो कैसे पहचानते हैं, गणों को बनाते कैसे हैं। बस एक ही फॉर्मूला है, आप इसको याद रखना। यह माता राज भान सलगा, यह माता राज भान सलगा, ऊपर मात्रा लगाओ तीन तीन, बस तीन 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 बनाते जाओ गुरु, नामकरण कर दो उनका। यह से यगण, मैं से मगण, आपका फिर तय से तगण, इनको रटना है ही नहीं। देखो रटो मत, बस देखो यह से यगण मगण तगण रगण जगण भगण नगण सगण और लघु और गुरु। लघु में मात्रा एक, गुरु में मात्रा दो, ये आपको स्पष्ट रूप से कहा जा रहा है। इसलिए बहुत ही सोच समझकर ये जो गण जो है वो आपका यहाँ पर गणों का जो क्रम है वो आपका लिए रखा गया है। और इसलिए मैंने आपको यहाँ पर पूरा का पूरा जो मामला है वो स्पष्टीकरण बताया कि तगण में ताराज, और ताराज का मतलब साथियों क्या होता है आपका, ये इस तरीके से आपके गणों के जो क्रम है वो यहाँ से बन जाते हैं। अब आपके सिलेबस में कौन-कौन से अलंकार आपके लग, सॉरी छंद लगाए।